जैसा कि आप सबको पता है कि कोरोना वाइरस ने पूरे विश्व को अपने वाइरस से जकड़ा हुआ है अभी तक इसका कोई भी इलाज नहीं मिला पूरा विश्व परिशान है ऐसे में पब्लिक को क्या करना चाहिए? क्या नहीं करना चाहिए? यह हम आपको अपने नियूस के माध्यम से बताना चाहते हैं कोरोना वाइरस का एक ही बचाव है हम आपस में एक दूसरे से दूरी बनाय रखें? जी हां, हम एक दूसरे के निकट नहीं आएं क्योंकि यह वाइरस एक से दूसरे व्यक्ति में फैलता है और इसका असल बहुत जल्दी देखने को मिलता है ऐसे में हमारे भारत के परधान मंतरी नरेंदर मोधी जी ने बार बार भारत की जनता को समझाने का कारे किया लेकिन जनता परधान मंतरी नरेंदर मोधी की बात मानने को तयार नहीं है उन्होंने पहले भारत की जनता से एक दिन के लिए जनता कर्फियों लगाने का कारे किया था तब भारत की जनता ने इसमें अच्छी भागीदारी निभाते हुए उस जनता कर्फियों को अच्छी तरह निभाया लेकिन जब परदान मंत्री नरेंदर मोधी ने 21 दिन लॉकडाउन करने का फैसला लिया तो पब्लिक ने पहले दिनी उनके दोरा लगाया गया लॉकडाउन तोड़ने का काम किया उत्तर प्रदेश के मत्रा के कोसी कला में सब्जी मंडी के आसपास लगी हजारों लोगों की भीड एक-एक सब्जी विक्रेता की दुकान पर 15 से 20 लोग इखटा सब्जी खरीते हुए नजर आए आज उस बाद 6 बजे से लेकर 11 बे तक का समय था सब्जी लगाने का लेकिन 11 बजे के बाद भी काफी मात्रा में सब्जी विक्रेताओं ने अपनी दुकाने खुली रखी इसके जानकारी मिलते हुए थाना कोसी कला की पुलिस सब्जी मंडी में पहुची और उन सब दुकानों को बंद कराया गया और चेताबनी दी गई अगर किसी ने समय से जादा दुकान खोली उसका चालन काट दिया जाएगा जेल जाना पड़ेगा उसके बाद थाना कोसी कला की पुलिस ने कोसी कला में पूरे कजबे में जा जाकर जो लोग बाहर गूम रहे थे उनको अंदर आएने के लिए कहा लेकिन फिर भी पब्लिक मानने को तयार नहीं और बेकार की दो पईया वहन चार पईया वानों को पकड़ कर थाने भेजा इस अंदर्व में चाता चेत्र के अधिकारी जगदीश काली रमन ने जानकारी देतर बताया अगर वो नियमों का उलंगन करते हैं या जो समय सीमा निर्दारिट की गई है तने पर आपको बेशना है उससे अगर वो ज्यादा वेच्चे तो क्या करवाई की जाएगी देखिए जो दुकाने खुलने की गाइडलाइन दी गई है उसके अनुसार आज एक वेपारी संग कि लोग आये थे और हमारी तुन अगर पालिका के चेरे मैं है और हम्रांत लोग थे उन सबको बलांगे एक शामूही रूप से एक समय निर्दारित किया गया है दुकान खुलने का सुबह का समय और शाम का समय उन दुकानों में है सब्सक्ण और कि दुकान है दूद की कि समय वो पांट से साथ का समय है जो लोग बजारों में घूम रहे हैं उनके लिए क्या काई जा रही है देखिए धारा 144 लागू है और जो धारा तो लोगों से हम यही जो जनता जनारदन है समाज समाज के सभी वर्गों से यही कहना चाएं कि इस समय लौक डाउन की श्थीटी है और करोना बहुत ही संक्रमण वाले बिमारी है सभी लोग अपने घरों पे रहें और इस मामारी के अंदर सयोग करें क्यूंकि यह मानव जाती बहुत बड़ा संकट है और सभी लोग जब सयोग करेंगे तभी यह सफल हो पाएगा यही未经 . और सभी लोग अपने घर रहें अनवंशग रूप से भार ना निकलें आपके चैनल के वादल के मादियम से यही एक प्हुत्त cared करूब से न लोग उखटे होतें देखिए आज यहां पर ठाने के अंदर जो चार पांच लोग इखटे हुए तो वेपार मंडल है वेपार मंडल चेर्मेन और आज तैसिलदार और मैं हम सब लोगों ने बैठके उनके आप आप सी एक नड़ने किया गया कि यह चीजों का यह निर्दारित मुल्य उसकी बनाई गई सबी लोगों ने इस पर अर्श्टाक्षर की हैं जिससे की एक अंकूष लग सके और आम लोगों को जरूत का समान सही मुल्य पर मिल सके तो आज जो आज कमेटी बनी थी कमेटी बनी है उन्होंने एक मुल्य निर्दारित कर लिया उसकी सूची आप लोगों को मिल जाएगी उसी सूची के अनुसार उब और समान जो है बजार में बेखेगा यह पोसी कला के विपार मंडल और जो हमारे चेर्मेंन है उनका यह ख